जो पिछले हमने दो तीन फाइलम्स पढ़े हैं उनकी करेक्टरिस्टिक्स को कंपेयर कर लेते हैं। यहाँ से आपको थोड़ा सा समरी मिल जाएगी। फ्लैट वर्म्स, राउंड वर्म्स और एनालिड्स, ठीक है। तो देखते हैं शेप फ्लैट वर्म्स की फ्लैटेंड होती है, राउंड वर्म्स की सिलेंड्रिकल होती है और टेपरिंग एंड्स होते हैं, इसके नुकीले किनारे होते हैं, और जबकि एनालिड्स में लेस सिलेंड्रिकल होती है, ठीक है। फिर उसके बाद इनके सेगमेंटेशन की अगर हम बात करें बॉडी कैविटी की, तो ये सेगमेंटेशन इनमें नहीं होती, फ्लैट वर्म्स में, राउंड वर्म्स में भी नहीं होती, एनालिड्स में होती है, ठीक है। अभी हमने पढ़ा, इनको कहते हैं सेगमेंटेड वर्म्स है। फिर बॉडी कैविटीज़ में एसिलोमेट होती है, कोई बॉडी कैविटी प्रेजेंट नहीं होती फ्लैट वर्म्स में, क्योंकि फ्लैट है, राउंड नहीं है। राउंड वर्म्स में स्यूडोसिलोमेट हमने पढ़ा था, कैविटी दिख रही होती है, फॉल्स कैविटी होती है, और ये सिलोमेट है, ठीक है, इनमें बॉडी कैविटी प्रेजेंट है। फिर डाइजेशन और एक्सक्रीशन की बात कर रहे हैं तो फ्लैट वर्म्स में वर्म्स जो है ना यही तीन हैं, वर्म्स यही तीन हैं, तो इन तीन की अलग-अलग जो है ना आपको बताया हुआ है डाइजेशन और एक्सक्रीशन का, ठीक है। अ, इसीलिए इन तीन में कंपैरिजन है, किसी और फाइलम में कंपैरिजन नहीं है। बेसिकली मैं ये कहना चाह रही हूँ इन तीन में ही कंपैरिजन इसलिए क्योंकि यही तीनों वर्म्स हैं, लेकिन अब ये तीनों अलग-अलग तरह के वर्म्स हैं ना, तो इनमें कंपैरिजन किया गया है, ठीक है। सो, अ, फ्लैट वर्म्स में गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी होगी विद वन ओपनिंग ओनली, सिर्फ एक ओपनिंग होती है, और, अ, ये तो डाइजेशन की बात हो गई, ठीक है। डाइजेशन के लिए सिर्फ एक ओपनिंग होती है, माउथ और एनस उसी में होता है, जबकि मेटाबॉलिक वेस्ट के लिए, अ, जो है फ्लेम सेल्स होते हैं, protonephridia same cell, अ, फ्लेम सेल्स होते हैं उसमें, ठीक है। फिर उसके बाद राउंड वर्म्स पर हम आए थे, इसमें ट्यूब होता है, ट्यूब में डाइजेस्टिव ट्रैक होता है, प्रॉपर ओपनिंग होती है दोनों एंड्स पर, एक पे माउथ एक पर एनस, ठीक है। फिर इनके मेटाबॉलिक वेस्ट बॉडी वॉल के थ्रू एक्सक्रीट होते हैं। फिर उसके बाद इधर जो है tube within a tube digestive tract, proper digestive tract होता है, प्रॉपर ओपनिंग्स होती हैं हर एंड पर, और इनमें नेफ्रीडिया मौजूद होते हैं जो मेटाबॉलिक वेस्ट को रिमूव करते हैं, ठीक है। तो, अ, अब नेफ्रीडिया की बात तो हर एक में ही है, लेकिन इसके अंदर nephridia with flame, flame cells हैं, ठीक है, और इसके अंदर बॉडी वॉल्स हैं, और इसमें नेफ्रीडिया प्रॉपर में प्रेजेंट है, ठीक है। फिर उसके बाद रेस्पिरेशन, ये स्किन के थ्रू रेस्पायर करते हैं, रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स इसमें, अ, नहीं होते, ठीक है। फिर उसके बाद ये भी स्किन के थ्रू रेस्पायर करते हैं, इनमें भी रेस्पिरेटरी ऑर्गन नहीं होते, ये भी स्किन के थ्रू रेस्पायर करते हैं। Aquatic annelids breathe through gills, इनके, इनके पास स्किन के साथ साथ गिल्स भी मौजूद होते हैं।